हाँ, सांसद विधायक का भी यहाँ
और ये मतलब सांसद और ये मतलब क्या कहते जिला पंचायत सदस्य
कौन है सांसद?
भोले सिंह डीएम
ये भोले सिंह, शुभम चौहान, जिला
अरे जिला
ऑफिस गए थे उन्हें साथ लेके,
पंचायत जूनिया,
हाँ जी,
डीएम ऑफिस लेके गए साथ में भोले सिंह
ये सब।
किसको?
रेनू को।
रेनू को, यानी आरोपी को।
हाँ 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 हाँ।
हाँ, उसमें 4-5 लगभग वो प्रधान थे और 11 जिला पंचायत 11 प्रधान थे और
ठीक।
हाँ, एक जिला पंचायत सांसद ये सब मौके पर कप्तान के यहाँ गए थे।
ये 2 जिला पंचायत और सांसद ये गए थे वहाँ कप्तान के यहाँ।
हमारी बच्ची को वहीं किडनैप कर लिया गया। इसके बाद भीम और राजकुमार और रेनू टेंट वाला, ये तीन लोग को हमने देखा। जब हम यहाँ से चिल्लाते हुए गए तो हमको गाली दे के भगा रहा था कि जैसे तुम्हारे बच्ची के साथ हुआ है ऐसे तुम्हारे भी साथ होगा।
सत्ताधारी पार्टी की संरक्षण में फल फूल रहा अपराध। थाना गजनेर के अंतर्गत विजयनगर क्षेत्र में एक दिल दहला देने वाली घटना को दिया गया अंजाम। विजयनगर क्षेत्र में हवस के पुजारियों ने एक 5 साल की मासूम बच्ची की जिंदगी के साथ किया खिलवाड़ और प्रशासन है मौन। जहां एक और सूबे की बीजेपी सरकार लगातार बेटी सुरक्षा पर जोर दे रही है और देश की सरकार, प्रदेश की सरकार लगातार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर काम कर रही है, वहीं उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात से एक बहुत बड़ा मामला प्रकाश में आया है, जहां थाना गजनेर के अंतर्गत विजयनगर मोहाना निवासी सुनील की महज 5 वर्ष 6 महीने की बच्ची के साथ कौसम गांव के रहने वाले राम कुमार मीन सिंह एवं मंगटा गांव निवासी रेनू सिंह के संरक्षण में बच्ची के साथ दुष्कर्म जैसा घिनौना अपराध को 25 दिसंबर 2021 को अंजाम दिया गया, जिसके विरुद्ध बच्ची के परिजनों ने लिखित तहरीर गजनेर थाने में दी, जिसमें गजनेर थाने में पॉक्सो एक्ट में मुकदमा भी पंजीकृत हुआ और आनन फानन में दरोगा शिव प्रकाश साहब कौसम गांव के रहने वाले दो अपराधी राम कुमार और मीन सिंह को गिरफ्तार भी कर लाए। लेकिन जब बारी मंगटा गांव के रेनू सिंह की आई तो कानून के हाथ पैर ढीले पड़ गए, और ढीले होते भी क्यों नहीं, क्योंकि कानून के रखवाले के हाथ उसी सत्ता के प्रतिनिधियों या यूं कहें खुद बीजेपी के सांसद देवेंद्र सिंह भोले, बीजेपी ग्राम पंचायत सदस्य शुभम चौहान, ग्राम प्रधानपति दीपक यादव समेत 11 गांव के प्रधान आरोपी की पैरवी में अपनी कारें दौड़ाने से बाज नहीं आ रहे थे। क्षेत्रीय लोगों द्वारा मिली जानकारी के अनुसार जब जब पीड़ित परिवार थाने, एसएसपी या जिलाधिकारी के पास प्रार्थना पत्र लेकर जाते हैं, तब तब सांसद समेत बीजेपी के जिला पंचायत सदस्य व सभी प्रधान रेनू सिंह की पैरवी के लिए जिला अधिकारी कार्यालय से लेकर थाने तक पहुंच जाते हैं। आपको याद दिला दें कि आरोपियों की पैरवी करने वाले कोई और नहीं बल्कि बीजेपी के सांसद, प्रधान व जिला पंचायत सदस्य हैं, जो कि देश की सबसे बड़ी पार्टी या यूं कहें सत्ताधारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के चयनित जनता के प्रतिनिधि हैं। और यही कारण है कि थाने या जिले का कोई भी आला अधिकारी आरोपी रेनू सिंह को गिरफ्तार नहीं कर पा रहा है।
ऐसा हम नहीं, विजयनगर के क्षेत्रीय लोगों व बच्ची के परिजन बता रहे हैं। क्षेत्रीय लोगों ने तो हमारी AHN TV की टीम को यहां तक बताया कि खुद गजनेर थाने के दरोगा शिव प्रकाश साहब अपने पूरे दल बल के साथ पीड़िता के घर जाते हैं और भद्दी भद्दी गालियों के तोहफे के साथ ये कहते हैं कि बयान बदल दो वरना तुम लोगों को ही उठाकर बंद कर दिया जाएगा।
उनको गिरफ्तार पुलिस करने और यहाँ आते हैं, वो दरोगा जी ये कहते हैं कि 4-4 लाख 10-10 लाख गांव वालों के ऊपर जेल अलग से भेजा जाए।
जो मेन है।
मतलब दरोगा जी उल्टा पीड़ित को ही डरा रहे हैं।
हाँ, यही कह रहे थे सर जी, ये ना।
कौन दरोगा है, नाम क्या है?
शिव प्रसाद क्या नहीं है शिव प्रकाश,
जो तीसरा आरोपी जो अभी फरार है वो फरार है कि वहीं फरार है?
हाँ, थाना का फरार है, अपने घर पे रह रहा, उनका वो शरण मिल रहा दरोगा जी।
अभी तक गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई उसकी?
वो कोई साक्ष्य नहीं मिला हुआ तो हम उसको कैसे गिरफ्तार कर लें, जबकि पीड़िता की माँ जो है चीख चीख के कह रही है बात, ये आवाज कह रही है कि संरक्षण देने वाले को भी जो है सजा दो।
जी, ठीक। जी। तो इसमें क्या किसी पॉलिटिकल लीडर का हाथ है?
हाँ, सांसद और ये
अब ये
हाँ, सांसद विधायक का भी हाथ है।
मतलब सांसद और ये मतलब क्या कहते जिला पंचायत सदस्य
तो
कौन है सांसद?
भोले सिंह
ये भोले सिंह शोभा चौहान
अरे
सोडियम ऑफिस
जिला पंचायत
जिला पंचायत
लेके उन्हें साथ लेके
जूनिया,
हाँ जी,
डीएम ऑफिस लेके गए साथ में भोले सिंह
ये सब।
किसको?
रेनू को।
रेनू को, यानी आरोपी को।
हाँ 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 हाँ
हाँ, उसमें 4-5 लगभग वो प्रधान थे और दो
ठीक
11।
जिला पंचायत 11 प्रधान थे और ये 2 जिला पंचायत और सांसद ये गए कप्तान के यहाँ।
हाँ, एक जिला पंचायत सांसद ये सब मौके पर कप्तान के यहाँ गए थे।
ठीक।
कहा जाता हूँ खट।
अभी तक पूरे 11 दिन बीत चुके हैं, लेकिन गजनेर की 5 वर्षीय मासूम बच्ची न्याय के लिए तरस रही है। सूबे की योगी सरकार के सभी वादे खोखले होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जब मौजूदा सरकार के सांसद और प्रधान ही आरोपियों को संरक्षण देंगे तो न्याय मिल पाना बहुत ही टेढ़ी खीर साबित होगी। अब जहां सूबे के सत्ता का महासंग्राम सर पर है, तब देखते हैं कि सूबे के मुखिया इस फूल सी बच्ची को न्याय देंगे या अपनी पार्टी के सदस्यों व नेताओं के पक्ष में रहकर आरोपी को संरक्षण देने का बढ़ावा देंगे, या फिर से ये बच्ची न्याय के लिए यूं ही दर दर भटकती रहेगी। देखिए कानपुर देहात से AHN TV की ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट।
नमस्कार। जहां एक और यूपी सरकार लगातार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे को साकार करने में लगी हुई है, उसी की तर्ज पर लगातार कानपुर प्रशासन, कानपुर देहात का प्रशासन लगातार बेटी की सुरक्षा पर ध्यान दे रहा है। लेकिन वहीं पर एक ऐसी घटना सामने आ रही है जहां पर कानपुर देहात के विजयनगर गजनेर थाना क्षेत्र के विजयनगर क्षेत्र में एक बच्ची का 25 तारीख को अपहरण करने के बाद दुष्कर्म किया जाता है और मां बाप की तहरीर के बाद कानपुर देहात की गजनेर थाना पुलिस थोड़ी सक्रिय होती है। थोड़ी सक्रिय होने के बाद दो व्यक्तियों को वहां से गिरफ्तार भी किया जाता है। दो व्यक्तियों की गिरफ्तार करने के बाद तीसरे के लिए आरोपी के गिरफ्तारी के लिए परिवार वाले बार बार दबाव बनाते हैं, तो उसमें भी उसकी गिरफ्तारी नहीं की जा रही, क्योंकि बताया जा रहा है कि वो रेनू टेंट हाउस का संचालक है और वो थोड़ा दबंग प्रवृत्ति का है, जिसमें कई सत्तासीन पदाधिकारियों और सांसद, यानी वहां के जो पदाधिकारी और सांसद हैं उनका भी हाथ माना जा रहा है। आइए इस विषय पर जानकारी करते हैं यहाँ के क्षेत्रीय ग्रामीणों से, क्या है पूरा मामला। भैया आपका नाम?
अरविंद।
क्या हुआ था प्रकरण?
इस समय तो हम यहाँ पर थे नहीं, बाहर थे।
तो क्या जानकारी मिली आपको?
हमें जानकारी यही मिली कि बाहर यानी कि यहीं गांव से कॉल गया था और उसके बाद ये मिला कि 5 साल की बच्ची थी, फोन आया कि अपहरण करके उसको उठाकर यानी कि ले गए बलात्कार।
जी,
ये कुछ सूचना मुझे बाहर से मिली थी।
ठीक है, अभी तक क्या इस पे कार्रवाई हुई है, कुछ बता सकते हैं?
कार्रवाई इसमें सर कुछ नहीं हुए, 2 गिरफ्तार हुए हैं, तीसरा मुलजिम को गिरफ्तार पुलिस करने और यहाँ आते हैं वो दरोगा जी ये कहते हैं कि 4-4 लाख 10-10 लाख गांव वालों के ऊपर जेल अलग से भेजा जाए।
मतलब दरोगा जी उल्टा पीड़ित को ही डरा रहे हैं।
हाँ हाँ, यही कह रहे थे सर जी, ये ना
कौन दरोगा है, नाम क्या है?
शिव प्रसाद क्या नहीं शिव प्रकाश।
तो तीसरा आरोपी जो अभी फरार है वो फरार है कि वहीं फरार है?
थाना का फरार है, अपने घर पे रह रहा है, उनका वो शरण मिल रहा दरोगा जी पर
अभी तक गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई उसकी?
वो कहते हैं कि उनके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला हुआ,
ये सांसद विधायक,
जी
सीसीटीवी फुटेज भी हमने चेक कर ली, कोई साक्ष्य नहीं मिला हुआ, तो हम उसको कैसे गिरफ्तार कर लें, जबकि पीड़िता की माँ जो है चीख चीख के कह रही है बात, ये आवाज कह रही है कि संरक्षण देने वाले को भी जो है सजा दो।
जी जी, ठीक, जी। तो इसमें क्या किसी पॉलिटिकल लीडर का हाथ है?
हाँ सांसद और ये
अब ये
हाँ, सांसद विधायक का भी हाथ है।
मतलब सांसद और ये मतलब क्या कहते जिला पंचायत
तो
कौन है सांसद?
सदस्य ये भोले सिंह शोभा
भोले सिंह
अरे
चौहान जिला
डीएम ऑफिस लेके उन्हें
जिला पंचायत
पंचायत जौनिया,
साथ लेके डीएम
हाँ जी,
ये सब
ऑफिस लेके गए साथ में भोले सिंह रेनू को।
किसको? रेनू को, यानी आरोपी को।
हाँ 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 हाँ
ठीक
उसमें 4-5 लगभग वो प्रधान थे और जो जिला पंचायत 11 प्रधान थे और
11।
हाँ, एक जिला पंचायत सांसद ये सब मौके पर कप्तान के यहाँ गए थे।
ये 2 जिला पंचायत और सांसद ये गए थे कप्तान के यहाँ।
ठीक।
कहा जाता हूँ कट कर दी।
यहाँ पर उल्टा ही पुलिस पीड़ित को बार बार डरा रही है, धमका रही है, यहाँ तक कि ये तक कह रही है कि अपना बयान बदल दीजिए अन्यथा आप ही लोगों।
विजयनगर महाना।
अच्छा, क्या कुछ घटना हुई है?
हमारी बच्ची के साथ घटना हुई थी 5:30 बजे।
जी।
5:30 बजे हुई थी। हमारी बच्ची मतलब एक साथ में और लड़की, हमारी दो लड़कियां थी, लैट्रिन के लिए गई थी। लैट्रिन करके हमारी बच्ची को वहीं किडनैप कर लिया गया। इसके बाद भीम और राजकुमार और रेनू टेंट वाला, ये तीन लोग को हमने देखा। जब हम यहाँ से चिल्लाते हुए गए तो हमारी बच्ची को छोड़ छोड़ के भागने लगी। जब भागने लगे तो हमने शोर मचाया तेज़ से, तो हमारे गांव लोग वासियों तमाम लोग अटके उनको ढूंढने लगे। तो रेनू टेंट वाले के घर में इन लोग मिले। हमने गए तो हमको गाली दे के भगा रहा था कि जैसे तुम्हारे बच्ची के साथ हुआ है ऐसे तुम्हारे भी साथ होगा, अगर यहाँ चिल्लाओगी तो।
किसने कहा ये बात?
रेनू टेंट वाला।
कब की घटना है ये?
25 तारीख को।
अच्छा, आपने कहीं लिखित में कहीं तहरीर दी, कहीं सूचना दी किसी थाने में?
गजनेर थाना।
गजनेर थाना। क्या कुछ वहां से आश्वासन मिला, क्या कार्रवाई हुई वहां से?
अभी तो वहाँ से कुछ हमको नहीं सुनवाई मिल रही।